नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि preva as tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, preva as tablet को कैसे लेना चाहिए और preva as tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि preva as tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में preva as tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। preva as tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। preva as tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल होता है। एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल दोनों ही दवाइयां एंटीप्लेटलेट ड्रग क्लास की दवा है जो खून को पतला करती है और शरीर की नसों में खून के थक्के बनने से रोकने में मदद करती है। preva as tablet खून को पतला रखती है, जिसकी वजह से दिल का दौरा और लकवा लगने का जोखिम कम हो जाता है। जिन व्यक्तियों को पहले कभी दिल का दौरा या लकवा लग चुका है, ऐसे व्यक्तियों में आगे दिल के दौरे या लकवा लगने के जोखिम को कम करने के लिए भी doctor preva A S tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि preva as tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। preva as tablet खून को पतला करती है, जिसकी वजह से कोई चोट लगने के बाद ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। अगर आप preva as tablet को ले रहे हैं और आपको अगर ज्यादा चोट लग गई है तो आपको तुरंत ही नजदीकी हॉस्पिटल में जाना चाहिए ताकि अधिक ब्लीडिंग होने के जोखिम को कम किया जा सके। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में preva as tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में preva as tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, नाक से खून आना, दस्त, बदहजमी, सीने में जलन, शरीर में थकान, पेट में दर्द, पेट में ब्लीडिंग और सिरदर्द हो सकता है। preva as tablet की वजह से अन्य साइड इफेक्ट्स भी पॉसिबल है। अगर आपको preva as tablet को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षण होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि preva as tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में preva as tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। शरीर में प्लेटलेट्स कम होने पर, पेट में अल्सर होने पर, पेट में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, हीमोफीलिया होने पर, ब्रेन हेमरेज होने पर और लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर preva as tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना preva as tablet को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति की कोई सर्जरी होने वाली है या दांत निकलवाना है तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर सर्जरी करने से या दांत निकालने से एक से लेकर दो सप्ताह पहले preva as tablet को रोकने की सलाह दे सकता है। इसलिए यदि आपकी सर्जरी होने वाली है या आपको दांत निकलवाना है तो आपको preva as tablet के बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को preva as tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को preva as tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि preva as tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। preva as tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। अठारह वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में preva as पचहत्तर टैबलेट या preva as एक सौ पचास टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। preva as tablet को हर रोज एक टाइम पर लेना रिकमेंडेड होता है। मान लीजिए आज आपने preva as tablet को सुबह सात बजे लिया है तो आपको हर रोज preva as tablet को सुबह सात बजे ही लेना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं preva as tablet को ले सकती है या नहीं। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए preva as tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को preva as tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका preva as tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।